मेरे मित्रों, मेरे प्यारे भाई और बहनों, चौकीदार चौकन्ना है, चौकीदार चौकन्ना है, ना खाएगा ना खाने देगा। कि इस बार कांग्रेस का सफाया पुष्पराजगढ़ में तो होगा ही, पूरे मध्य प्रदेश में होगा। और हमारे मामा जी, ये मेरी आवाज अगर हिंदुस्तान में सुनाई दे रही है तो याद रखना, चौकीदार चौकस है। राहुल जी को मैं बहुत सम्मान करता हूं कि पूरे इस खेल में जोकर हैं। मोदी जी का एक कथन है कि मैं हारूंगा तो हिंदुत्व हारेगा, और विपक्ष जीतेगा तो स्वाभिमान हारेगा। मेरे देशवासियों, सौ साल जिंदा रहना कोई जरूरी नहीं है। एक दिन ऐसा काम करो लोग सौ साल तक याद रखें। ये नया भारत है, निर्भीक भारत। इस निर्भीक भारत में स्वतंत्र मन से आप रहिए। जो डर गया वो मोदी नहीं। इसलिए मेरे मित्रों, ये मोदी जी का देश है।
भाई साहब आप भी आ जाइए, इधर आ जाइए आप। अब देखो इधर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनकी तरह दिखने वाले। आपका भी चेहरा अखिलेश यादव जी की तरह दिखता है जी, है ना? तो पहले मोदी जी से शुरुआत करते हैं। जी मोदी जी बताइए, मध्य प्रदेश चुनाव का ऐलान हो चुका है, तो क्या लग रहा है इस बार?
ये मतदान का महाकुंभ है और ये कुंभ निष्पक्ष होता है। कांग्रेस वाल, वाले इतने भूखे हैं, इतने भूखे हैं कि अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं। हम इसका मुंह तोड़ जवाब कब देंगे, यहाँ की जनता जान देगी।
मोदी जी के स्टाइल में कैसे जवाब देंगे उन लोगों को?
मेरे मित्रों और मेरे प्यारे भाई और बहनों, ये जंग लगा लोहा है, दस साल तक ये लोहा लगा रहा है। इसलिए चैन से सोना है तो जागते रहिए। कहते हैं स्वर्णमयी लंका ना मिले मां, अवधपुरी की धूल मिले। वैसे भी मुझे विश्वास है कि इस बार कांग्रेस का सफाया पुष्पराजगढ़ में तो होगा ही, पूरे मध्य प्रदेश में होगा। और हमारे मामा जी, ये मेरी आवाज अगर हिंदुस्तान में सुनाई दे रही है तो याद रखना, चौकीदार चौकस है। मेरा नाम भी दामोदर दास है, मेरा नाम दामोदर दास है और मोदी जी का मैं अनन्य भक्त हूं।
अनन्य भक्त हूं।
अच्छा मोदी जी ये बताइए क्या लग रहा है, वो तो कह रहे हैं कमलनाथ जी ग्यारह वचन लेकर आए हैं, मोदी जी को सीधे टक्कर दे रहा है, उधर राहुल गांधी भी टक्कर दे रहे हैं।
अगर कमलनाथ ग्यारह की जगह सात बोले होते तो मैं ये समझता हूं कि ये दंपति जीवन से संबंधित है। सात पांच वचन शादियां में होते हैं, ग्यारह वचन का कोई औचित्य ही नहीं है। ये पहले भी वादे किए थे पंद्रह माह की सरकार पे, हाँ, इनके खुद के आदमी इनको धोखा दे दिए।
राहुल गांधी को किस तरीके से देखते हैं, मध्य प्रदेश चुनाव में उनकी एंट्री हो चुकी है, तो क्या लगता है मोदी जी को टक्कर देने के लिए वो केंद्र में भी तैयार हैं और यहाँ मध्य प्रदेश में भी तैयार हैं?
राहुल जी का नाम बता के पूरा परिवेश को दूषित ना करें।
हम्म।
राहुल जी को मैं बहुत सम्मान करता हूं कि पूरे इस खेल में जोकर हैं। दस जनपद से लेकर विज्ञान भवन के बगल में दस जनपद है, वहां से लेकर वो जोकराई करते हैं केवल, उनको कोई चीज का ज्ञान ही नहीं है। वो कुल मिला के पप्पू हैं। और पप्पू तो बात ना करें, जो माहौल बना है अभी कांग्रेस का, वो माहौल को भी ना बिगाड़े हुए, और वो अपने घर में रहे दस जनपथ में, और वहीं से दूरदर्शन से आनंद लें। और मैं तो बहुत आभारी हूं परमादरणीय परम सम्माननीय परम श्रद्धेय मोदी जी का, जो इस देश का स्वाभिमान बचाया है, इस देश के जनता जनार्दन का पौरुष बचाया है।
जी।
मोदी जी का एक कथन है कि मैं हारूंगा तो हिंदुत्व हारेगा, और विपक्ष जीतेगा तो स्वाभिमान हारेगा। ये निर्णय देश की जनता, मध्य प्रदेश की जनता और पुष्पराजगढ़ की जनता इस बात को निर्भर करती है। और ये जनता जिताएगी। हमारे क्षेत्र के लोकप्रिय प्रत्याशी सरल सहज मृदुभाषी हैं, लोकप्रिय प्रत्याशी हैं, सबका काम और सबका स्वाभिमान बचेगा हीरा सिंह श्याम का। इसलिए मैं इन जनता जनार्दन की ओर से मीडिया के सभी महाशय को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि हमारी आवाज पूरे प्रदेश में, पूरे देश में जाए और इस भोली भाली जनता के साथ छलवा ना हो। ये सत्य निर्णय करेंगी, सही निर्णय करेगा। इसलिए मेरे मित्रों, तालियों की करतल भरी ध्वनि से स्वागत किया जाए उस प्रत्याशी का जो हमारे आपके बीच में सरल हैं, सहज हैं, हीरा सिंह श्याम। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय पुष्पराजगढ़।
अभी रुक जाइए भाई साहब, ये तो रह गए। ये भी क्या लगता है अखिलेश यादव जी पूर्व मुख्यमंत्री वहां के उत्तर प्रदेश के, वो भी यहाँ पर आ चुके हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं, अपनी पार्टी को सक्षम बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी, लेकिन ये बात है भाई साहब, अखिलेश यादव यूपी से हैं, एमपी से तो है नहीं, लेकिन हर आदमी का हर जगह का अलग-अलग महत्व होता है, है ना। और वो भी कहा जाए कि हर आदमी के जैसे दूर के ढोल सुहावन होता है ना, अब मध्य प्रदेश के वास्तविक पब्लिक क्या जानेंगे कि अखिलेश यादव के अंदर क्या है और उनका नेतृत्व क्या है। वो अपने कम से कम अपने प्रदेश में तो कम से कम स्थापित होके बताएं, फिर मध्य प्रदेश में शासन बनाएंगे, है कि नहीं?
हम्म, लेकिन प्रचार करने आ गए, अपनी पार्टी को जीवित करने आए हैं।
तो प्रचार वो हमारे दादाजी बोले ना कि कलाकार होते हैं ना, तो जहाँ प्रोग्राम की माहौल बनती है वहाँ कलाकारों की जरूरत होती है, तो कलाकार हैं, वो प्रोग्राम करने आए हैं।
हाँ, हाँ, तो प्रोग्राम किसका बनना है, माहौल किसका बनना
भाई वो माहौल क्या है, पब्लिकों के आनंद के लिए नाचा पार्टी के जैसा एक कार्यक्रम होता है ना, उस प्रकार के उनका प्रदर्शन होता है, बस हो गए। बाकी पब्लिक सब सक्षम है, मध्य प्रदेश के जितने भी जनता है, वास्तव में मैं कहा जाए सच्चाई की बात बता दूं, मैं पार्टी विशेष की बात नहीं कर रहा हूं। एक तरफ बीजेपी सरकार का जब से योजना स्थापित हुआ है तो बीजेपी सरकार अपनी योजना को गिनती नहीं कर पा रही है कि मैं ये कर दिया, और ये जो उनके विपक्ष के हैं इनके बुराई ढूंढने में लगे हैं और इनको बुराई नहीं मिल रही है तो एक दूसरों की टीका टिप्पणी में लगे हैं। और कांग्रेस पार्टी के जैसे हो गए कि अन्य पार्टी के हो गए, इनकी मतलब बीजेपी के कोई पाए नहीं पा रहे हैं तो कुछ भी कर सकते हैं।
अच्छा, मध्य प्रदेश चुनाव में एंट्री राहुल गांधी की होना स्वाभाविक है क्योंकि कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता हैं, तो क्या लगता है कुछ माहौल बदल पाएंगे क्या?
अब ऐसा तो नहीं लग रहा है, क्योंकि देखिए मैं बता दूं, इसके पहले पूर्व में कांग्रेस पार्टी से मतलब मध्य प्रदेश में शासन बनाए थे, जिसका पंद्रह महीना से शासन बना था। उस बीच पर मेरे को ये सुनने को नहीं बल्कि हकीकत बात है, माननीय कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे, उनके समय पर वे चुनाव के पहले घोषणा आया था कि मैं किसानों का ऋण माफ करूंगा, है कि नहीं? और मैं भी पढ़ा लिखा व्यक्ति हूँ, किसान हूँ, तो मेरे को ये देखने को मिला किसानों की जब ऋण माफ करने की अवसर आया तो माननीय आप कह रहे हैं ना कि ये राहुल गांधी जी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दसवें दिन यदि ऋण, ऋण माफ नहीं हुआ तो मैं राजनीति का अस्तित्व खत्म कर दूंगा। स्वाभाविक है, दसवें दिन के अंदर कभी ऋण माफ नहीं हुआ, और हुआ तो पांच प्रकार के पेपर जारी हुआ और हर बैंकों में हर स्थिति पर अलग-अलग तरीका का उनको कागज पकड़ा दिया गया, और वो कागज किसी के ऋण माफ का भी लिखा हुआ है, लेकिन उनके खाते में, किसानों के खाते में अभी उतने के उतने ऋण बना था। और शिवराज शासन में, यानी मुख्यमंत्री शिवराज थे और उनके शासनकाल पर जब ऋण माफ हुआ तो ना कोई पेपर की जरूरत पड़ा ना कुछ नहीं, पता नहीं कहाँ से क्या जादू किए कि क्या आदेश किए, एक बार में ऑर्डर किए, सभी बैंकों में पूरा फॉलो हो गया, सभी के कि, ए, किसानों के जो ऋण था वो सब ऋण माफ हो गया एक ही बार में, ना कोई पेपर इशू हुआ।
मतलब मामा ने इतना सब कुछ किया है,
किया होगा तब आके ये स्थिति आया है। इस बात से हम।
क्यों भाई साहब आपको भी लग रहा है कि जो मामा की बात कर रहे हैं कितना मामा ने कर दिया है और कमलनाथ जी कुछ नहीं कर पाए, क्यों उनकी मोदी जी के अंदाज में कैसे बयां करेंगे बात?
मैं आपको एक बात बता दूं,
हम्म,
ये किसान हैं, इनका कहना है कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो।
हम्म,
ये काम केवल केवल भारतीय जनता पार्टी करती है और लोगों की आदत छूट सकती है, स्वभाव छूट सकता है, जिसके ब्लड में हो लोगों की योजना पहुंचाने का, वो बीजेपी करती है। और बीजेपी के पास काम करने की क्षमता, घर तक योजना पहुंचाने की क्षमता भारतीय जनता पार्टी पे है। सौ साल में, सौ साल में कोई एक ऐसा व्यक्ति आता है जो देश का उद्धार करता है, वो मोदी जी कर रहे हैं। एक राबड़ी राठौर का डायलॉग है कि सौ साल जिंदा रहना कोई जरूरी नहीं है, एक दिन ऐसा काम करो लोग सौ साल तक याद रखें। वो काम केवल केवल मोदी जी और शिवराज जी कर रहे हैं।
इस डायलॉग को मोदी जी के अंदाज में कैसे बोलेंगे?
मेरे देशवासियों, सौ साल जिंदा रहना कोई जरूरी नहीं है, एक दिन ऐसा काम करो लोग सौ साल तक याद रखें। ये नया भारत है, निर्भीक भारत। इस निर्भीक भारत में स्वतंत्र मन से आप रहिए।
जी।
जो डर गया वो मोदी नहीं। इसलिए मेरे मित्रों, ये मोदी जी का देश है, यहाँ स्वतंत्र रहिए। किसानों को पूरी योजना मिलेगी, पूरा सुख सुविधा मिलेगी, लाडली बहनों को सर्व सुविधा मिलेगी, उनके संस्कार में, उनके पढ़ाई में, उनके विवाह में कोई कमी नहीं होगी, क्योंकि मोदी जिंदा है, मोदी जिंदा है।
भाई साहब एक बात कहना चाहता हूँ,
और मामा जी के नेतृत्व में सभी लोग फूल फल रहे हैं, बगिया की तरह। मातृभूमि गान से गूंजता रहे गगन, स्नेह नीर से सदा फूलता रहे चमन। ये मध्य प्रदेश बगिया की तरह है, चमन है बगिया की तरह, उपवन की तरह महक रहा है। मैं उसे शीर्ष में बैठे हुए मोदी जी को और शिवराज जी को हृदय की गहराई से वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं और स्वागत करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
जी क्या कह रहे थे भाई साहब?
मैं कहना ये चाहता हूँ, अब योजना की बात आ रहा है तो मैं बताना चाहता हूँ, जैसे मेरे घर में पाँच छः बच्ची हैं सर, दो हज़ार छः सात के लगभग से जन्मे हुए बच्ची हैं।
जी।
मेरे घर में लाडली लक्ष्मी योजना शिवराज जी का आखिर देन है। मेरे घर में बच्चियों को उसका लाभ मिल रहा है।
हम्म।
आज वो हमारे घर में अभी कभी ऐसा उम्मीद, हम माँ बाप हैं उनके, हम कभी उम्मीद नहीं कर सकते कि बच्ची की एक खाता खोल के उनके खाते पर कुछ पैसा जमा कर दें, लेकिन धन्यवाद है शिवराज सिंह सरकार को कि हमारे बच्चियों के लिए एक योजना बनाकर हमारे बच्ची को लखपति लाडली लक्ष्मी बना दी और समाज में सम्मान की, मतलब सम्मान के पात्र दिला दी। ऐसे सरकार के लिए हम तहे दिल से स्वागत करते हैं और पुनः सरकार बनाने के लिए अभिनंदन करते हैं और मदद करेंगे हम।
मदद करेंगे।